Hello friends, welcome to life experience education. मैं हूं प्रवीण कुमार शर्मा और हम आज आपके साथ डिस्कस करेंगे Weekly Current Affairs के 22 November टू 28 November के स्पेशल टॉप 21 क्वेश्चंस को। ये हमारा Weekly Current Affairs सीरीज का लेक्चर नंबर 24 है। तो आइए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के साथ। When has National Milk Day been celebrated recently, यानी कि हाल ही में राष्ट्रीय दुग्ध दिवस कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है 26 November को, यानी कि ए इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर 26 November. अब ये जो नेशनल मिल्क डे है 26 November को मनाया जाता है। वहीं बात करें वर्ल्ड मिल्क डे की, वर्ल्ड मिल्क डे ये कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है फर्स्ट ऑफ जून को। साथ ही में बात करें ये जो नेशनल मिल्क डे है ये किसकी याद में मनाया जाता है? तो जो डॉक्टर वर्गीस कुरियन हैं, जो आप इमेज में देख रहे हैं, इनकी याद में। ये किस लिए जाने जाते हैं? जो वाइट रिवॉल्यूशन, वाइट रिवॉल्यूशन किस से रिलेटेड है? वाइट रिवॉल्यूशन है मिल्क प्रोडक्ट से रिलेटेड। तो जो वर्ल्ड मिल्क डे है इसको कौन मनाता है? यूनाइटेड नेशन इसको मनाता है। और जो नेशनल मिल्क डे है इसको इंडिया में तो डॉक्टर वर्गीस कुरियन हैं, ये इमेज में देख रहे हैं आप, इनकी याद में मनाया जाता है क्योंकि ये वाइट रेवोल्यूशन श्वेत क्रांति के जनक माने जाते हैं, श्वेत क्रांति के जनक माने जाते हैं ये डॉक्टर वर्गीस कुरियन। साथ ही में ये इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, तो इस वीक में जो भी इंपॉर्टेंट डे हुए हैं उनको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। वर्ल्ड वर्ल्ड फिशर्स डे यानी कि मत्स्य, मत्स्य दिवस, वर्ल्ड मत्स्य दिवस ये कब मनाया गया है? 21 November को। और साथ ही में 21 November को एक और दिवस मनाया जाता है वर्ल्ड टेलीविज़न डे। तो जो 21 November को मनाए गए हैं वर्ल्ड फिशर्स डे और वर्ल्ड टेलीविज़न डे, ये दोनों 21 November को मनाए गए हैं। फिर उसके बाद एनसीसी यानी कि नेशनल कैडेट कॉर्प्स यानी कि एनसीसी का बहत्तरवां स्थापना दिवस मनाया गया है कब? 22 November को, 22 November को। और ये दुनिया का सबसे बड़ा वर्दीधारी संगठन है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? 1948 में, 1948 में इसकी स्थापना की गई थी। और इसका मोटो क्या है? मोटो भी कई बार पूछा जाता है, यूनिटी एंड डिसिप्लिन, डिसिप्लिन इसका है मोटो। तो ये भी आपको याद रखना है। ये था इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन। तो नेशनल मिल्क डे कब मनाया जाता है? 26 November को। ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Who has won the Booker Prize of 2020, यानी कि 2020 का बुकर पुरस्कार किसने जीता है? तो किसके द्वारा ये जीता गया है? डगलस स्टुअर्ट, डगलस स्टुअर्ट के द्वारा इसको, इनको मिला है बुकर पुरस्कार 2020 का। तो बी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। साथ ही में इनका एक फेमस उपन्यास है, कौन सा?
फेमस उपन्यास है, इसका नाम भी आपको याद रखना है, सुगी वेन। सुगी वेन इनका एक फेमस उपन्यास है और इसी उपन्यास की वजह से इन्हें 2020 का बुकर प्राइज इनको जीते हैं ये। तो बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Where is the second phase of the Malabar naval exercise conducted recently, यानी कि हाल ही में मालाबार नौसैनिक अभ्यास का दूसरा चरण कहाँ पर संपन्न हुआ है? तो ये दूसरा जो चरण है नॉर्थ अरेबियन सी यानी कि उत्तरी अरब सागर में ये कंप्लीट हुआ है, तो सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। अब बात कर रहे हैं जो सेकंड फेज की, तो ये सेकंड फेज हो रहा है नॉर्थ अरेबियन सी में यानी कि उत्तरी अरब सागर में सेकंड फेज हो रहा है। तो फर्स्ट फेज कहाँ पर हुआ है? फर्स्ट फेज हुआ था विशाखापट्टनम में, फर्स्ट फेज हुआ था विशाखापट्टनम में। अब जो मालाबार नेवल एक्सरसाइज है इसमें किस किस देश ने पार्टिसिपेट किया था, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें पार्टिसिपेट किया है इंडिया, जापान, जापान और अमेरिका, यूएसए के द्वारा इसमें पार्टिसिपेट ये करते हैं। और इस बार साथ में ऑस्ट्रेलिया भी इसमें पार्टिसिपेट किया है, ऑस्ट्रेलिया को भी इसमें पार्टिसिपेट मिला है। अभी तक ये तीन कंट्री पार्टिसिपेट करती थी, पर इस साल से ऑस्ट्रेलिया को भी इसमें शामिल किया गया है। तो सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which states chief minister has launched Indira Gandhi maternity nutrition scheme, यानी कि किस राज्य के मुख्यमंत्री ने इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना शुरू की है? तो ये शुरू की है राजस्थान के जो सीएम हैं अशोक गहलोत, इनके द्वारा स्टार्ट किया गया है। तो बी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अब ये स्टार्ट तो राजस्थान के जो सीएम हैं अशोक गहलोत, इनके द्वारा किया गया है। तो इन्होंने जो पूर्व प्रधानमंत्री थी कौन? इंदिरा गांधी, पूर्व प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी, इनके, इनकी जो जयंती हुई थी इस पर इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना शुरू की है। अब वहीं बात करें जो महिलाएं हैं दूसरी बार मां बन रही हैं उनको छः हज़ार रुपये दिए जाएंगे, इस, इस छः हज़ार रुपये दिए जाएंगे जो सेकंड टाइम अब माँ बन रही हैं। अब बात करें राजस्थान की, तो राजस्थान का कैपिटल है जयपुर। सीएम तो यही है अशोक गहलोत, और गवर्नर कौन है? गवर्नर हैं जो राजस्थान के कलराज मिश्र हैं। साथ ही में हमने बात की थी राजस्थान के बारे में, कई हर बार हम डिस्कस करते हैं। यहाँ पर स्वास्थ्य मित्र ऐप लॉन्च हुआ है, स्वास्थ्य मित्र लॉन्च किए गए हैं। ये मित्र जो हैं ये तीन जगह लॉन्च हुए हैं, एक स्वास्थ्य मित्र है, एक किसान मित्र है और एक क्या है, एक और है। एक मित्र कौन सा है? स्वास्थ्य मित्र, किसान मित्र और आरोग्य मित्र। आपको याद रखना है ये तीनों, इनसे एक ना एक क्वेश्चन बनेगा जो आने वाली एग्जाम्स हैं। स्वास्थ्य मित्र लॉन्च हुआ है राजस्थान में। किसान मित्र कहाँ पर लॉन्च किया गया है? किसान मित्र हुआ है हरियाणा में।
किसान मित्र हरियाणा में। और वहीं आरोग्य मित्र की बात करें तो ये कहाँ पर रखे गए हैं? ये आंध्र प्रदेश में। तो ये तीनों मित्र आपको याद रखना है, स्वास्थ्य मित्र राजस्थान में, किसान हरियाणा में और आरोग्य मित्र आंध्र प्रदेश में। वहीं बात करें सरिस्का नेशनल पार्क फेमस है राजस्थान में, रणथंबोर और डेजर्ट नेशनल पार्क, ये तीनों नेशनल पार्क बहुत फेमस हैं। और केवला घाना पक्षी विहार यहाँ का फेमस है। तो इतना कुछ राजस्थान से रिलेटेड याद रखना है। बी है करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हु हैज लॉन्च्ड द हर घर नल योजना, यानी कि हर घर नल योजना का शुभारंभ किसने किया है? तो ये हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इसका शुभारंभ किया गया है। तो ए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अब ये कहाँ पर स्टार्ट हुआ है? ये किया है उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश के जो बिंद्र क्षेत्र है उसमें जो सोनभद्र और मिर्जापुर के लिए हर घर नल योजना की शुरुआत की है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। अब इसमें क्या होगा? इसमें हर घर तक स्वच्छ पेयजल का कनेक्शन पहुंचाया जाएगा और ये 5,555 करोड़ की ये परियोजना है। साथ ही में बात करें ये यूपी में स्टार्ट हुआ है तो यूपी का जो कैपिटल है लखनऊ, और लखनऊ से एक क्वेश्चन बनता है कि ये किस नदी के किनारे बसा हुआ है? लखनऊ बसा हुआ है गोमती नदी के किनारे, गोमती रिवर के किनारे ये बसा हुआ है। सीएम आप सभी को पता ही है योगी आदित्यनाथ हैं और गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। साथ ही में यहाँ पर एक हर्बल रोड प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया है। हर्बल रोड यानी कि 800 किलोमीटर लंबी रोड के दोनों तरफ यहाँ पर हल हर्बल वृक्ष लगाए जाएंगे। हर्बल वृक्ष कौन से? जिनसे कि औषधियाँ बनती हैं। साथ ही में Dudhwa national park, Katarnia Ghat wild life sanctuary और पीलीभीत टाइगर रिजर्व यहाँ पर फेमस है। तो ए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है, recently the fifteenth G twenty summit has been organised under the chairmanship of, यानी कि हाल ही में पंद्रहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन किसकी अध्यक्षता में किया गया है? तो ये किया गया है सऊदी अरेबिया की अध्यक्षता में, यानी कि सी इस क्वेश्चन का हो जाएगा करेक्ट आंसर। अब सऊदी अरेबिया की बात हो रही है तो इसके किंग कौन है? सलमान बिन अब्दुल अजीज अल सऊदी, और उन्होंने इसकी अध्यक्षता की है। वर्चुअली आयोजित किया गया है ये जी ट्वेंटी समिट। पंद्रहवां जो जी ट्वेंटी समिट है इसको वर्चुअली आयोजित किया गया है। अब सऊदी अरेबिया के बारे में बात करें तो इसकी जो कैपिटल है वो क्या है? रियाद, और करेंसी क्या है? Saudi riyal.
ये करेंसी है सऊदी रियाल और कैपिटल है रियाद। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Who has released the world wide cost of living index 2020, यानी कि किसने world wide cost of living index 2020 जारी किया है? तो ये जारी किया गया है ई आई यू के द्वारा, यानी कि इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा, यानी कि बी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अब जो ई आई यू है इसके फुल फॉर्म तो हमने देख लिया क्या है, इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट। अब इसने अभी world wide cost of living index 2020 जारी किया है, यानी कि जो रहने के लिए सबसे कीमती शहरों का एक इंडेक्स इसके द्वारा जारी किया है। और इसमें टॉप पर कौन से हैं? Hong Kong, Hong Kong, Paris and Zurich, and Zurich जो स्विट्ज़रलैंड में है, ये है टॉप पर, टॉप सिटी में है जो कि सबसे ज़्यादा कीमती शहरों के लिस्ट में टॉप पर हैं। बी है करेक्ट। नेक्स्ट है which country has recently launched its first spacecraft Chang'e five for moon for the moon. किस देश ने हाल ही में चंद्रमा के लिए अपना पहला अंतरिक्ष यान चोंग ए फाइव लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है चाइना के द्वारा। तो सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। अब चाइना के द्वारा ये लॉन्च किया गया है तो चाइना के बारे में बात करें तो कैपिटल क्या है? बीजिंग। साथ ही में चाइना की करेंसी कई बार पूछी जाती है तो रेन मिनबी, रेन मिनबी है इसकी करेंसी। और प्रेसिडेंट कौन है? जी जिनपिंग, जी जिनपिंग इसके हैं प्रेसिडेंट। साथ ही में बात करें चंद्रमा की सतह से नमूने एकत्रित करने के लिए इसको लॉन्च किया गया है Chang'e five for the moon. चंद्रमा की सतह पर जो नमूने होंगे उनको इकट्ठा ये करेगा। साथ ही में बात करें चाइना में जो करंट में इवेंट हुए हैं, ई कचरे का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? चाइना। साथ ही में ई कचरे के मामले में चाइना है, ई कचरे के मामले में चाइना है। और यदि बात करें जो प्लास्टिक का कचरा है, प्लास्टिक, प्लास्टिक कचरे के मामले में कौन है? प्लास्टिक कचरे के मामले में है अमेरिका, यूएसए है। और ई कचरा के मामले में चाइना है। साथ ही में इसने, चाइना ने हाई स्पीड मैंगलेव का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। ये जो हाई स्पीड मैंगलेव है एक टाइप की ट्रेन है और इसकी स्पीड जो है बुलेट ट्रेन की स्पीड की डबल है। तो ये भी आपको याद रखना है। सी है करेक्ट। नेक्स्ट है recently the maritime exercise SIMBEX 2020 has been conducted between India and which, यानी कि हाल ही में भारत और किस देश के बीच समुद्री अभ्यास सिमबैक्स 2020 आयोजित किया गया है? तो ये भारत और सिंगापुर के बीच आयोजित किया गया है, यानी कि सी इस क्वेश्चन का हो जाएगा करेक्ट आंसर। अब सिमबैक्स जो है याद रखना है, इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है, ये सिंगापुर और इंडिया के बीच किया गया है। तो सिंगापुर के बारे में बात करें तो सिंगापुर सिटी है इसका।
कैपिटल। करेंसी क्या है? सिंगापुरियन डॉलर। और इसके प्रेसिडेंट कौन है? हलीमा याकूब। हलीमा याकूब हैं यहाँ की प्रेसिडेंट। तो सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है who has launched the international version of Umang app, यानी कि हाल ही में उमंग ऐप का अंतरराष्ट्रीय संस्करण किसने लॉन्च किया है? तो इसको लॉन्च किया है किसके द्वारा? रविशंकर प्रसाद के द्वारा, यानी कि सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। और ये जो रविशंकर प्रसाद हैं ये कौन है अभी प्रेजेंट टाइम पर? संचार एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय है इनके पास। अब ये जो उमंग ऐप है, उमंग ऐप इसका फुल फॉर्म क्या है? उमंग यानी कि unified mobile application for new age governance. क्या है? Unified mobile application for new age governance. साथ ही में इसमें यूएस, ब्रिटेन, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, इन सब देशों में भी एक्सेस किया जा सकता है। तो जो उमंग ऐप के थ्रू इन सब जो ये सारे देश हैं यहाँ पर भी एक्सेस मिल सकता है। तो सी हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट है who has recently been awarded the degree of doctor of science, यानी कि हाल ही में डॉक्टर ऑफ साइंस की उपाधि से किसे सम्मानित किया गया है? तो जो के शिवान हैं, के शिवान जो हैं ये इसरो के चेयरमैन हैं। के शिवान, के शिवान इसरो के चेयरमैन हैं और इन्हीं को डॉक्टर ऑफ साइंस यानी कि डॉक्टर ऑफ साइंस की उपाधि से इनको सम्मानित किया गया है। इमेज में आप देख सकते हैं। और इनको जो विश्वेश्वरैया प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय के द्वारा डॉक्टर ऑफ साइंस की उपाधि से सम्मानित किया गया है। साथ ही में कर्नाटका के जो गवर्नर हैं बज्जू भाई बाला, इनके द्वारा इनको ये सम्मान दिया गया है। इसरो के बारे में बात करें, इसरो क्या है? इंटरनेशनल स्पेस research ऑर्गेनाइजेशन है और इसका जो चेयरमैन है ये है के शिवान। के शिवान इसरो के चेयरमैन हैं। और इसका जो फॉर्मेशन हुआ है इसरो का, ये हुआ है 1969 में और हेडक्वार्टर कहाँ पर है? बेंगलुरु में। बेंगलुरु में है headquarter. Indian space research organisation इसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में और इसके चेयरपर्सन तो के शिवान ही हैं। तो सी हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Recently the Sentinel six Michael French satellite has been launched by the which country's space agency, यानी कि हाल ही में सेंटिनल सिक्स माइकल फ्लेच उपग्रह किस देश की अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा किया गया है? तो ये किया गया है नासा के द्वारा, नासा के द्वारा किया गया है। तो सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। अब नासा के द्वारा किया गया है यानी कि national aeronautics and space administration, NASA का फुल फॉर्म है। और ये जो है महासागरों की जो महासागरीय होती है उस पर निगरानी रखने के लिए ये लॉन्च किया गया है। नासा का फॉर्मेशन कब हुआ है? 1958 में। हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी और इसके जो एडमिनिस्ट्रेटिव हेड हैं वो कौन है? जिम ब्रिडस्टीन। जिम ब्रिडस्टीन इसके एडमिनिस्ट्रेटिव हेड हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। सी हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Recently Indian Army has launched operation 500 against the terrorist of which country, यानी कि हाल ही में भारतीय सेना ने किस देश के आतंकवादियों के खिलाफ ऑपरेशन 500 शुरू किया है? तो ये शुरू किया है इंडियन ने पाकिस्तान के खिलाफ, यानी कि सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। पाकिस्तान के खिलाफ ये स्टार्ट किया है। तो पाकिस्तान के बारे में बात करें तो पाकिस्तान का कैपिटल क्या है? इस्लामाबाद। इस्लामाबाद है पाकिस्तान का कैपिटल। यहाँ की करेंसी है रुपी और इसके प्रेसिडेंट है आरिफ अल्वी और प्राइम मिनिस्टर कौन है? क्रिकेटर इमरान खान। अब बात करें जो इंडिया और पाकिस्तान को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहा जाता है? इंडिया एंड पाकिस्तान को डिवाइड करने वाली लाइन को कहा जाता है रेड क्लिफ लाइन। साथ ही में इंडिया और चाइना के बारे में बात करें तो McMahon line, Pakistan and Afghanistan ये भी इंपॉर्टेंट है, दुरंत लाइन इसको कहा जाता है। और यूएस और कनाडा, यूएस एंड कनाडा को डिवाइड करने वाली लाइन को कहा जाता है फोर्टी नाइन्थ पैरेलल। वहीं North Korea and South Korea को डिवाइड करने वाली लाइन को भी कहा जाता है थर्टी एट्थ पैरेलल। तो ये कुछ बाउंड्रीज हैं, इनको आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सी इसका करेक्ट आंसर है। Which state government has launched the Him Suraksha Abhiyan, यानी कि किस राज्य सरकार ने हिम सुरक्षा अभियान शुरू किया है? तो ये शुरू किया है हिमाचल प्रदेश की गवर्नमेंट ने, तो बी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। अब जो हिमाचल प्रदेश की गवर्नमेंट है इसने कोविड वन नाइन, कोविड वन नाइन महामारी के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए ये हिम सुरक्षा अभियान लॉन्च किया है। साथ ही में बात करें हिमाचल प्रदेश की तो ये यहाँ की दो कैपिटल हैं, शिमला एंड धर्मशाला। शाला यहाँ की दो कैपिटल है और इसके सीएम कौन है? जयराम ठाकुर। जयराम ठाकुर हैं यहाँ के चीफ मिनिस्टर। और गवर्नर कौन है? बंडारू दत्तात्रेय। साथ ही में यहाँ पर ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है, पिन वैली नेशनल पार्क और खीर गंगा नेशनल पार्क, ये फेमस नेशनल पार्क हैं। और साथ ही में जो हिमाचल प्रदेश ने ई पंचायत जो होता है, ई पंचायत, ई पंचायत पुरस्कार 2020 को भी हिमाचल प्रदेश के द्वारा जीता गया है। तो इतना कुछ हिमाचल से आपको याद रखना है। नेक्स्ट है Recently which tiger reserve has won the international award for doubling tiger population, यानी कि हाल ही में किस टाइगर रिजर्व ने बाघों की आबादी को दुगना करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जीता है? तो ये जीता है पीलीभीत टाइगर रिजर्व को। तो सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। अभी हमने बात की है जो पीलीभीत टाइगर रिजर्व ये कहाँ पर स्थित है? ये है उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में स्थित है। अब 2014 में क्या हुआ था, एक जनगणना टाइप की हुई थी संख्या, इसमें टाइगरों की संख्या कितनी थी? 25, 25। अब ये 2018 में बढ़कर हो गई है 65 बाघ इसमें हो गए हैं, तो इसलिए इसको ये अवार्ड मिला है डबलिंग टाइगर पॉपुलेशन का अवार्ड। तो सी इसका है करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Who has written a book called the valet of blogging, यानी कि द वैलेट ऑफ ब्लॉगिंग नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये पुस्तक लिखी है शशि थरूर के द्वारा। बी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। इनके द्वारा जो शशि थरूर हैं इनको आप जानते होंगे, इनके द्वारा अभी तक टोटल 22 बुक्स को लॉन्च ये लिख चुके हैं। 22 बुक्स, 22 बुक्स को ये लिख चुके हैं। तो बी है इसका करेक्ट आंसर। बुक का नाम और इसके राइटर का नाम आपको याद रखना है, द वैलेट ऑफ ब्लॉगिंग और शशि थरूर। जो भी बुक होती है उनके बुक का नाम और राइटर का नाम आपको याद रखना है। बी हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट है who has launched a book based on the life of Guru Nanak Dev, यानी कि गुरु नानक देव के जीवन पर आधारित पुस्तक किसने लॉन्च की है? तो ये पुस्तक को लॉन्च किया है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा। बी हो जाएगा करेक्ट। और ये जो बुक है लाइफ ऑफ गुरु नानक देव के ऊपर बेस्ड है, इसको लिखा किसने है? इसको लिखा है कृपाल सिंह जी। कृपाल सिंह के द्वारा इसको लिखा गया है और ये सिख धर्म के संस्थापक थे और इन्हीं की जीवन पर आधारित ये पुस्तक लिखी गई है गुरु नानक देव। ये कौन थे? सिख धर्म के संस्थापक थे और इन्हीं पर बेस्ड ये बुक लिखी है कृपाल सिंह के द्वारा और लॉन्च किया है नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। तो बी हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट है who has been elected the new president of International Cricket Council, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का नया अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है ग्रेग बार्कले को। तो सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। इमेज में आप देख सकते हैं ये हैं ग्रेग बार्कले। अब आईसीसी यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल और इसका फॉर्मेशन कब हुआ है? 1909 को इसका फॉर्मेशन हुआ है। हेडक्वार्टर कहाँ पर है? इंपॉर्टेंट है, हेडक्वार्टर दुबई में है इसका हेडक्वार्टर आईसीसी का।
अब इनके बारे में बात करें जो प्रेसिडेंट चुने गए हैं नए ग्रेग बार्कले, इससे पहले जो इंटरिम प्रेसिडेंट थे, इंटरिम प्रेसिडेंट कौन थे? इमरान ख्वाजा। इमरान ख्वाजा इंटरिम प्रेसिडेंट थे। इससे पहले जो थे वो थे शशांक मनोहर, और इन्होंने इस्तीफा देने के बाद ये इमरान ख्वाजा बने थे इंटरिम प्रेसिडेंट। अब न्यू प्रेसिडेंट बने हैं ग्रेग बार्कले। साथ ही में बात करें तो सीईओ, सीईओ कौन है? मनु शाहनी। मनु शाहनी है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently Diego Maradona passed away, who were they? यानी कि हाल ही में डिएगो मैराडोना का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो ये एक प्रसिद्ध फुटबॉल प्लेयर थे, फुटबॉल खिलाड़ी थे और इनका अभी निधन हो गया है। तो सी इसका है करेक्ट आंसर। इमेज में आप देख सकते हैं ये अर्जेंटीना के फुटबॉलर थे, अर्जेंटीना के प्रसिद्ध फुटबॉलर थे और इनका निधन हुआ है। ये जो 1986 में अर्जेंटीना फुटबॉल वर्ल्ड कप जीता था उस टीम का ये हिस्सा हुआ करते थे। तो सी हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट है, what is the name of the heavyweight torpedo recently inaugurated by the Defence Research Development Organisation? यानी कि हाल ही में रक्षा अनुसंधान विकास संगठन, जिसको कि हम डीआरडीओ कहते हैं, संगठन द्वारा उद्घाटन किए गए हैवीवेट टॉरपीडो का नाम क्या है? तो इसका नाम है वरुणास्त्र। बी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर, वरुणास्त्र इसका नाम है, बी है करेक्ट आंसर। अब पहले तो बात करें ये टॉरपीडो क्या होता है। ये टॉरपीडो जो है एक पनडुब्बी जो होती है, पनडुब्बी से टॉरपीडो को लॉन्च किया जाता है, हमला करने के लिए इसको यूज़ किया जाता है। अब इसको डेवलप किया है किसके द्वारा? डीआरडीओ के द्वारा, यानी कि defence research development organisation DRDO ने इसको डेवलप किया है। तो इसके बारे में बात करें, 1958 में फॉर्मेशन हुआ है। हेडक्वार्टर कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर है और इसके जो चेयरपर्सन हैं ये हैं जी सतीश रेड्डी। साथ ही में इसका मोटो भी पूछ लिया जाता है डीआरडीओ का। इसका मोटो है संस्कृत में बलस्य मूलम विज्ञानम और इंग्लिश में है strength origin is in science. साथ ही में बात करें जो वरुणास्त्र है इसको वीडीएल यानी कि भारत डायनामिक लिमिटेड ने इसको बनाया है एंड जो टॉर्पीडो है उसको ख़त्म करने के लिए भी एक एंटी टॉर्पीडो एंटी टॉर्पीडो होता है और भारत के जो एंटी टॉर्पीडो का नाम क्या है? मारीच। जो टॉर्पीडो होता है उसको भी ख़त्म करने के लिए एक एंटी टॉर्पीडो होता है और इसका नाम जो भारत का एंटी टॉर्पीडो है इसका नाम क्या है? मारीच। तो इतना कुछ आपको इससे रिलेटेड याद रखना है। जो वरुणास्त्र है इसको किसने डेवलप किया है? भारत डायनामिक्स लिमिटेड के द्वारा इसको डेवलप किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently Ayodhya airport has been named after whom, यानी कि हाल ही में अयोध्या हवाई अड्डे का नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो ये रखा गया है मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम के नाम पर, तो सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। और जो अयोध्या एयरपोर्ट है इसके बारे में हम देखें तो ये यूपी का यूपी का सबसे बड़ा हवाई अड्डा बनने जा रहा है। इसमें डोमेस्टिक एंड इंटरनेशनल दोनों तरह की फ्लाइट उड़ान उड़ान भरेंगी। तो इसका नाम रखा गया है मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम के नाम पर, तो सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। ये आज की सीरीज का हमारा लास्ट क्वेश्चन था। लेक्चर आपको पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर किया कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। साथ ही मैं Life Experience Education चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए इसके साथ जुड़ने के लिए। Thank you.